Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। BPSC TRE 1 में जो विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा, उसका पूरक परीक्षा फल जारी कर दिया गया है। इसमें विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर प्रकाशित परीक्षा फल के प्राप्त आपत्ति आवेदन के निस्तारण के पश्चात कट ऑफ से अधिक अंक पाए जाने के कारण आयोग निम्नांकित उम्मीदवारों को सफल घोषित करता है। इन परीक्षा फल जो उन्होंने निकाल दिया था, उसके बाद आपत्ति आवेदन के निस्तारण के बाद इस कट ऑफ को निकाला गया है और जो अभ्यर्थी इसमें योग्य पाए गए हैं उनको सफल घोषित कर दिया गया है। उन सभी की सूची हम अभी आपको दिखाएँगे कि कौन-कौन से वो अभ्यर्थी हैं और कब उन्हें जाना है। यह पूरी प्रक्रिया हम इसके वीडियो के साथ आपके साथ शेयर करेंगे। उससे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट कर लेते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो सीधा आप तक पहुँच सके और एक लाइक जरूर करें। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि माध्यमिक विद्यालय वर्ग 9 से 10 में जो भी पूरक परीक्षा फल में आपत्ति आवेदन के निस्तारण के बाद कट ऑफ में आए उन उम्मीदवारों की सूची है। यहाँ पर माध्यमिक वर्ग 9 से 10 वालों की सूची है। आप अपना रोल नंबर देख लें और स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि एक एक रोल नंबर को और कैटेगरी को मैं बोलूँगी तो बहुत लंबी वीडियो होगी और बोरिंग भी हो जाएगा। तो ये उर्दू सब्जेक्ट का है, आप सब्जेक्ट वाइज, कैटेगरी वाइज और जो वर्ग है स्कूल का उसके अकॉर्डिंग आप स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि ये पूरक परिणाम जो घोषित किया गया है ये अभी 12 तारीख को इन्होंने रिजल्ट निकाला है। ये उर्दू विषय का है, ये रोल नंबर है इधर और ये आपकी कैटेगरी है। I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब देखते हैं सोशल साइंस। ये सोशल साइंस का है, यहाँ पर कैटेगरी है BC, BC, EBC, general F यानी जनरल फीमेल और ईडब्ल्यूएस ये भी फीमेल का है, जो इकोनॉमिकल वीक में आते हैं, ये उनका रोल नंबर है। एक कैंडिडेट है और एक ही जनरल फीमेल है और विषय है सोशल साइंस, जो 9 से 10 की क्लासेस के लिए जिनका पूरक परीक्षा फल प्रकाशित हुआ है। ये विषय साइंस है, कई यहाँ पर कैटेगरी है, ये आपके रोल नंबर है। स्क्रीनशॉट लेते रहें और अगर कोई आपको लगता है कुछ आपसे मिस हो जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उसको पढ़कर मैं ज़रूर रिप्लाई करती हूँ। ये संस्कृत है और केवल एक ही कैंडिडेट है, जनरल से है वो भी, ये उनका रोल नंबर है। और हिंदी से दो कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है, बीसी और ईबीसी उनकी कैटेगरी है, ये उनका रोल नंबर है। स्क्रीनशॉट लेते रहें आप। इसके बाद यहाँ पर है उच्च माध्यमिक, वो तो नौ से दस वाला था, ये ग्यारह से बारह वर्ग के लिए है, जिसमें म्यूज़िक से एक कैंडिडेट है जो जनरल से बिलोंग करते हैं, ये हिस्ट्री से हैं, ये भी फीमेल है, जनरल से बिलोंग करती हैं, ये इनका रोल नंबर है। इंग्लिश से जनरल कैटेगरी से ये इनका रोल नंबर है। अब विषय कंप्यूटर साइंस से, जिस, जिसने किया है कंप्यूटर साइंस से, दो कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, एक जनरल कैटेगरी से, एक ईडब्ल्यूएस से। यहाँ पर रोल नंबर है, आप मैच कर लें, हो सकता है आप देखने वाले आप ही वह लकी पर्सन हो। ये केमिस्ट्री से है, केवल एक बंदे का सिलेक्शन हुआ है केमिस्ट्री से। अब आ जाते हैं हम वर्ग एक से पाँच यानी कि प्राइमरी पीआरटी पर। यहाँ पर ग्यारह कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है पूरक परिणाम में। ये कैटेगरी है जनरल बीसी सब इसमें आया हुआ है और बीच में रोल नंबर है, स्क्रीनशॉट ले लें आप और अपने रोल नंबर से मैच करते रहें। ये विषय उर्दू से दो कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, जनरल और ईडब्ल्यूसी। रोल नंबर देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें। और बांग्ला भाषा से केवल एक का हुआ है, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अब हम देख लेते हैं कि अब आपको आगे क्या कार्रवाई करनी है। मूल परीक्षा फल में अंकित सभी शर्त यथावत इसमें भी लागू होंगी, जो शर्तें पहले थी वही इसमें भी लागू होंगी, एवं यह परीक्षा फल भी उसी प्रकार पूर्णतः सशर्त है, यानी जो शर्तें थी वही परीक्षा फल पे, यही जो पहला सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकाला था, जो शर्तें तब थी वही अब हैं। पूर्व में प्रकाशित मूल परीक्षा फल के लिए निर्धारित कट ऑफ अंक में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। जो मूल परिणाम जो निकला था रिजल्ट, उसमें कोई परिवर्तन नहीं है कट ऑफ में। लिपिकीय टंकन और भूलवश हुई किसी त्रुटि के कारण परीक्षा फल में संशोधन हो सकता है। यहाँ पर अगर इन्होंने इस चीज़ को लिख दिया है, कोई लिपिकीय या टंकन जो मिस्टेक हो जाती है लिखने में, स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता है या कोई किसी भी तरीके का कोई भूलवश त्रुटि हो जाती है तो उसके लिए संशोधन हो सकता है। और ये बारह तारीख को रिजल्ट निकला है, यानी कि आज ही यह रिजल्ट प्रकाशित हुआ है और आप इसे देख लें। यहाँ पर पूर्ण हो चुका है आपका पूरक परिणाम टी आर ई वन का। आज के लिए इतना ही, फिर आएंगे हम अपना नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.